Hello everyone, this is Sudhir and welcome to our YouTube channel. Today we discuss next topic और ये है हमारा tropical evergreen and semi evergreen forest. पिछले वीडियो के अंदर हमने जो इंट्रोडक्शन जो पार्ट है वो डिस्कस किया था और उसके अंदर हमने क्या पढ़ा था कि कितने टाइप्स के फॉरेस्ट होते हैं, क्या फॉरेस्ट कवर और एक्चुअल फॉरेस्ट कवर, ये सारी चीज़ें हैं वो डिस्कस की थी। और जिसने वो वीडियो है वो नहीं देखी उसका जो लिंक है वो नीचे कमेंट बॉक्स के अंदर दिया गया है। आज जो डिस्कस करेंगे वो पहले करेंगे Tropical Evergreen forest. एवरग्रीन देखिए, Tropical Evergreen, एवरग्रीन जहाँ लग जाता है तो आपको खुद ही समझ आ जाता है कि ये एक ऐसे फॉरेस्ट होते हैं जो हमेशा हरे भरे रहते हैं। ये ऐसे फॉरेस्ट हैं जो हमेशा हरे भरे हैं वो रहते हैं। और देखिए पहले इनके कुछ फीचर्स हैं, वो फीचर्स भी मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करता हूँ। जैसे टेम्परेचर, जो टेम्परेचर है वो कितना चाहिए होता है इनको जो टेम्परेचर है वो मोर देन 22 डिग्री सेल्सियस। क्या है कि जो टेम्परेचर की जो आवश्यकता होती है वो कितनी होती है, 22 डिग्री सेल्सियस। और ये कैसे होते हैं, वार्म होते हैं, गर्म होते हैं। इनको कैसी क्लाइमेट की आवश्यकता होती है, गर्म जो क्लाइमेट है उसकी आवश्यकता है वो पड़ती है। तो पहला जो पॉइंट है वो आप ये नोट कर सकते हैं। रेनफॉल, रेनफॉल इनको कितने चाहिए, ग्रेटर देन 200 सेंटीमीटर। तो ये कैसे होते हैं, वेट होते हैं और मॉइस्ट होते हैं। इनकी जो क्लाइमेट होती है वो कैसी होती है, मॉइस्ट और वेट होती है। फिर बात करते हैं एरिया की। एरिया कौन सा है, western slope of Western Ghat, western slope of Western Ghat and north east state and Andaman and Nicobar island. इन इन स्थानों पे हमें जो ट्रॉपिकल जो एवरग्रीन जो फॉरेस्ट हैं वो मिलते हैं। यहाँ तक क्लियर हुआ होगा आप लोगों को। फिर बात करते हैं यहाँ पे कौन कौन से जो वेजिटेशन है वो हमें मिलती हैं। जैसे महोगनी है, एनी है और रोजवुड है और एबनी है। जो एबनी है ये जो हमें वेजिटेशन है वो यहाँ पे हमें मिलती है। फिर बात करते हैं फॉरेस्ट वेल स्ट्रेटिफाइड। स्ट्रेटिफाइड होते क्या हैं, एक और मैं आपको ये बता दूं, वेरी स्ट्रेटिफाइड, वेल स्ट्रेटिफाइड होते हैं कि हमें different level of tree more than 60 metre भी हमें ऊंचे हैं वो मिल जाते हैं। देखिए एक बार मैं आपको बता दूं, एक जो प्लांट है वो यहाँ इतना छोटा मिलेगा, फिर इससे बड़ा मिलेगा, फिर ये और बड़ा मिलेगा, फिर ये और बड़ा मिलेगा और फिर ये और भी बड़ा मिलेगा। तो ये होते हैं वेल स्ट्रेटिफाइड। तो हमें जो प्लांट्स हैं वो बड़े भी मिलते हैं और छोटे भी मिलते हैं। इनका जो लेवल होता है वो अलग अलग जो लेवल है वो देखने को मिलता है हमें यहाँ पे। चलिए ये कंप्लीट हुआ आपका Tropical Evergreen जो फॉरेस्ट है, इसमें यही जो चीज़ें थी आपको बताने के लिए। अब बात करते हैं Semi Evergreen forest के। सेमी एवरग्रीन जो फॉरेस्ट है उसको दो पार्ट्स के में हमने जो डिवाइड है वो क्या है, एक तो Tropical Evergreen और एक मॉइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट। इनमें क्या होती है, देखिए यहाँ पे मोर देन 200 सेंटीमीटर है रेनफॉल है, तो कहीं पे 250 भी होगी और कहीं पे 200 सेंटीमीटर भी होगी। जहाँ पे 200 सेंटीमीटर या इससे कम जो रेनफॉल होती है और वहाँ पे पेड़ पूरे साल हरे भरे रहते हैं वो फॉरेस्ट, तो वो आते हैं हमारी सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट के अंदर। तो लेस देन या फिर 200 सेंटीमीटर जो रेनफॉल है उसकी आवश्यकता है होती है, तो उन स्थानों पे हमें मिलते हैं कौन से, सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट। अब एरिया की बात करते हैं। एरिया क्या है? Eastern slope of Western Ghat. ये था western slope of Western Ghat और ये है eastern slope of Western Ghat. North जो नॉर्थ ईस्ट स्टेट है उनमें और उड़ीसा, इनके अंदर हमें ये देखने को मिलते हैं। अब वेजिटेशन की मैं बात करूं तो यहाँ पे कैल्ड्रा है, वाइट कैल्ड्रा, कैली और लोक, होक लोक, होल लोक बोलते हैं इसको, होल लोक के नाम से इसको जाना जाता है। फिर बात करते हैं यहाँ पे, ये तो यहाँ पे वेजिटेशन है वो बता दी मैंने आपको, ये वेजिटेशन है वो मिलती है इस रीजन के अंदर मिलते हैं, सारी जो चीज़ें हैं वो डिस्कस कर ली। फिर बात करते हैं अंग्रेज़ों ने क्या हुआ, हमारे पहले की बात करते हैं हम, जब हमारा देश गुलाम था तो पहले जो भारतीय थे वो ज़्यादा फॉरेस्ट की ओर ध्यान नहीं देते थे, केवल उसको एक अपनी जो नीड्स हैं वही कंप्लीट करते थे। अंग्रेज़ों ने देखा और इसका इस्तेमाल है वो अपने ट्रेड के लिए किया, एक व्यापारिक दृष्टि से करना स्टार्ट किया। और इन जो फॉरेस्ट है उनमें मेनली जो ट्री था वो था ओक, ओक ट्री मिलता था हमें। एक ट्री है, एक प्रजाति है, स्पीसीज है, ये एक प्रजाति है एक टाइप से मैं कहूँ कि ओक। और जो ओक जो मिलता था उसको अंग्रेज़ों ने क्या किया, कटवा के वहाँ पे चाय के बागान, कॉफ़ी ये लगाए और साथ में जो कन्वर्ट कर दिया उसको चीड़ के अंदर, और लोगों को प्रोत्साहन किया कि आप जो चीड़ है उसके जो पेड़ हैं वो लगाएं। अब देखिए अंग्रेज़ों ने अपनी दृष्टि के लिए, अपने व्यापारिक दृष्टि के लिए ओक जो ट्री थे उनको कटवा कर कौन से जो ट्री लगाए वो लगवाए चीड़, चीड़ के जो पेड़ हैं वो लगवाए। यहाँ पे दो चीज़ें सामने आई, एक तो क्या है ओक जो ट्री है इसके स्थान पे चीड़ के जो पेड़ हैं वो लगाए गए, और जो जंगल हैं जो फॉरेस्ट हैं इनको कट करके उन्होंने चाय और कॉफ़ी के जो बागान हैं वो लगाए। तो इससे जो चीड़ के जो पेड़ लगाने का इनका तात्पर्य क्या था, आप पूछोगे कि सर उन्होंने चीड़ के पेड़ ही क्यों लगाए। पहले क्या थे कि जो स्लीपर हैं, जो दो पटरियाँ होती हैं उनको जो कनेक्ट करे रखते हैं, आज हम देखते हैं बड़े बड़े जो पत्थर हैं उनका इस्तेमाल किया जाता है। पहले पत्थरों का इस्तेमाल नहीं होता था, पहले जो चीड़ के जो पेड़ हैं, जो लकड़ी है चीड़ की, उसी का इस्तेमाल है वो किया जाता था रेलवे की जो पटरियाँ होती हैं उनको कनेक्ट करने के लिए। तो इन्होंने रेलवे की जो डेवलपमेंट है उसके लिए जो चीड़ के जो पेड़ हैं वो उगाए। तो ये बताया था मैंने आपको कि एवरग्रीन और सेमी एवरग्रीन है वो कंप्लीट हुआ हमारा, और इसमें किसी को डाउट है तो आप मेरे से कमेंट करके पूछ सकते हैं। बस आज की वीडियो इतनी ही थी। आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.